अस्सलाम वालेकुम जी। डेटा को समझने के लिए, exploratory data analysis करने के लिए, डेटा को सही तरीके से एनालाइज करने के लिए आपको डेटा को समझना पड़ता है। अंडरस्टैंड करने के लिए आपको डेटा का exploratory data analysis करना पड़ता है, डेटा को एक्सप्लोर करना पड़ता है, डेटा को और भी अच्छे से जो है वो आपको अपने दिमाग में बिठाना पड़ता है। उसके लिए जो लाइब्रेरीज मैंने आपको बताई हैं उसमें एक लाइब्रेरी की और एडिशन करते हैं और इस लाइब्रेरी का नाम है डेटा प्रेप। क्या है, कैसे यूज़ करनी है, चलिए देखते हैं। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे गूगल पे जाते हैं, गूगल पे जाके आप डेटा प्रेप जो है वो उसको सर्च कर सकते हैं। मैंने ऐसे किया था, डेटा प्रेप, डेटा प्रेप को सर्च किया तो मेरे पास ये दो डिफरेंट पेजेस ओपन हो गए, एक गिटहब का है और एक इनकी अपनी वेबसाइट का है। ठीक है, सो डेटा प्रेप क्या कहते हैं कि ये एक ऐसी लाइब्रेरी है, of course you can use it like this, और इसके लिए आप रिपोर्ट बना सकते हैं। ये लो कोड डेटा प्रिपरेशन है और आप इसको कुछ इस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हैं और इसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने पिछले लेक्चर्स में भी आपको दिखाया कि हम हर लाइब्रेरी को इंस्टॉल करने से पहले उसका इन्वायरमेंट बनाते हैं। मैं यहाँ से गिट बैश टर्मिनल अपने पास ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद मैं यहाँ से स्क्रीन कास्ट मोड जो है वो उसे भी ऑन कर लेता हूँ। कॉन्डा क्रिएट, यहाँ से हम लिखना स्टार्ट करते हैं कॉन्डा क्रिएट माइनस एन, यहाँ पे हम डेटा प्रेप की लाइब्रेरी करते हैं, minus Y Python is equal to three point ten enter करते हैं। इससे क्या होगा, हमारे पास Python जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा और साथ में हमारे पास डेटा प्रेप की लाइब्रेरी जो है उसको हम इंस्टॉल करने के लिए एक इन्वायरमेंट जो है उसे क्रिएट कर लेंगे। डेटा प्रेप को इंस्टॉल करने के लिए उन्होंने बताया कि pip install minus U data prep, सिर्फ इसको आप इंस्टॉल करेंगे तो आपके पास डेटा प्रेप जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा। इससे होता क्या है कि आपका जो exploratory data analysis है वो फास्टेस्ट एंड ईजीएस्ट वे में हो जाता है और ये लाइब्रेरी जो है आपको लो कोड मोड के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करती है। कैसे, अभी देखते हैं। यहाँ पे मैं अब कॉन्डा एक्टिवेट जो अपना इन्वायरमेंट है डेटा प्रेप का उसे एक्टिवेट कर लेता हूँ। ये मेरे पास आ गया डेटा प्रेप। अब इसके अंदर हम वो जो पिप इंस्टॉल वाली कमांड है उसे मैं पेस्ट करता हूँ। ऑफ कोर्स माइनस यू का मतलब अपडेट कर लें, हमारे पास पहले ही नहीं इंस्टॉल, तो हम जब इसको एंटर करेंगे हमारे पास डायरेक्टली ये लेटेस्ट वर्जन जो है इसका वो इंस्टॉल हो जाएगा और उसकी डिपेंडेंसीज भी इंस्टॉल हो जाएंगी। अच्छा, इसको यूज़ करने का तरीकाकार क्या है वो यहाँ से देख सकते हैं आप। हमने सिर्फ और सिर्फ पांडास को यूज़ करना है और अपने डेटा सेट के ऊपर इसको लगा के देखना है। अदरवाइज़ आप जो टाइटैनिक का डेटा सेट है वो इस लाइब्रेरी के अंदर भी मौजूद है, उसके ऊपर भी इसको रन कर सकते हैं। सो हम दोनों तरीकों से देखेंगे। पहले हम ये देखते हैं कि ये वाला जो कोड है ये किस तरीके से काम करता है और अगर आपके पास जो रिपोर्ट आएगी इसके थ्रू जनरेट हो गए that will look like this. ठीक है, इस तरीके से आपके पास जो रिपोर्ट है वो आएगी and then you can view that report और इसके अंदर प्लॉट्स भी अच्छे खासे होंगे। ऑफ कोर्स आपने देखा है कि यहाँ पे इंस्टॉलेशन के दौरान आपके पास काफ़ी ज़्यादा जो डिपेंडेंसीज है वो इंस्टॉल हो रही हैं, पांडास भी इंस्टॉल हो गई है, फ्लास्क भी एंड सम अदर भी। तो ये सारी की सारी डिपेंडेंसीज जो हैं ऑफ कोर्स इस लाइब्रेरी को हेल्प आउट करती हैं, जिसकी वजह से आपके पास कुछ ऐसे रिजल्ट आते हैं।
जब तक हमारे पास इंस्टॉलेशन हो रही है आपको बेंच मार्किंग दिखा देता हूँ कि ये है जी डेटा प्रेप EDA बेंचमार्क्स, और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके डिफरेंट जो, अ, बेसिकली कमिट्स हैं या आप देख सकते हैं जो डिफरेंट किस्म के आपके पास सेकंड्स के अंदर जो रिपोर्ट्स जनरेट हुई हैं वो कुछ यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही हैं। ऑफकोर्स आपको ये पहले पढ़ना पड़ेगा कि कौन सी रेपोजिटरी और किस तरीके से ये सारे का सारा काम चल रहा है और आपके पास जो डेटा प्रेपरेशन के बेंचमार्क्स आ रहे हैं ये कितनी टाइम लेते हैं हर इटरेशन के अंदर। ऑन दी अदर साइड आपकी रिपोर्ट कुछ इस तरीके से आएगी, राइट। हमारे पास इंस्टॉलेशन जो है अभी भी हो रही है, it will take some time, और इसने ये सारी की सारी लाइब्रेरीज इंस्टॉल की हैं। इसी वजह से मैं कहता हूँ कि जब भी आप कोई automatic eda वाली लाइब्रेरी करें उसको सेपरेट इन्वायरमेंट में इंस्टॉल करें, क्योंकि अब आप चेक कीजिएगा इतनी ज़्यादा लाइब्रेरीज इसकी डिपेंडेंसीज के अंदर है ना, ये वाली सारी की सारी, जो आपको अगर आप खुद से इंस्टॉल करने बैठेंगे तो अच्छा खासा टाइम लगेगा। इस वजह से इस लाइब्रेरी को हमने पिप से इंस्टॉल किया and then it's easier for us to use. अभी वो ही नहीं, उसके बाद ये चेक करें आपके पास और भी काफ़ी ज़्यादा लाइब्रेरीज जो हैं यहाँ पे आ चुकी हैं, ठीक है। ये मेरे पास जी सब कुछ आ गया। मैं कॉन्डा लिस्ट करता हूँ एंड यू कैन सी कि हमारे पास जितने पैकेजेस या लाइब्रेरीज इंस्टॉल हुई हैं these are all here, look, ठीक है। ये सारी की सारी लाइब्रेरीज यहाँ पे, और ये सारी की सारी लाइब्रेरी सिर्फ और सिर्फ डेटा प्रेप को चलाने के लिए, ठीक है। और अगर आप गौर करें हमारी जो लाइब्रेरी है आई पाई, ये चेक कीजिएगा, I py kernel and I Python भी हमारे पास है, पांडास भी है हमारे पास। If I just look here, so मुझे दोबारा से इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है। If I go here and here we have pandas, right जी। ये हमारे पास लाइब्रेरी आ गई है। अब यहाँ पे जाके हम लाइब्रेरीज़ के अंदर जाके राइट क्लिक करके एक नई फाइल बनाते हैं ज़ीरो एट, इसको नाम दे देते हैं हम data prep dot I P Y N B. इस लाइब्रेरी को ये नाम दे दिया। अब यहाँ से कर्नल साहब हम सेलेक्ट करते हैं Python के ऊपर जाके, और यहाँ से हम डेटा प्रेप वाला कर्नल जो है उसे सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे डेटा प्रेप EDA, इसको मैं इस तरीके से फाइल बना लेता हूँ। यहाँ पे वाई और यहाँ पे वो कोड पेस्ट कर देता हूँ जो मैंने कॉपी किया था। अब क्या हो रहा है, यहाँ से डेटा प्रेप के अंदर डेटा सेट्स भी मौजूद हैं। जैसे सीबॉर्न के अंदर डेटा सेट्स मौजूद थे जब हमने स्टार्ट में लोड किया था, something like this, import seaborn as S N S हमने किया था और वहाँ से हमने डेटा सेट को लोड किया था, D F is equal to S N S dot load data set करके फिर हमने टाइटैनिक जो आई है उसको लोड किया था, टाइटैनिक को, ठीक है, आपको याद होगा, ठीक है। ये वही काम है जब हमारे पास ये वाली लाइब्रेरी जो डेटा प्रेप है इसके अंदर भी डेटा सेट्स मौजूद हैं, तो हमने यहीं से from data prep dot data set import load data set, इसका जो बेसिक एक फंक्शन है लोड डेटा सेट का वो भी हमने लोड किया, और हमने from data prep E D A जो उसका डॉट लगा के exploratory data analysis, हमने क्रिएट रिपोर्ट का फंक्शन भी लोड किया। तीसरी लाइन में हमने जो डेटा सेट है उसको एक डेटा फ्रेम के जो वेरिएबल है उसके अंदर हमने सेव कर लिया डी एफ के अंदर, और उसकी हमने रिपोर्ट बना दी। इसको मैं रन करता हूँ and hopefully it will be running Easily it will take some time for sure, क्योंकि फर्स्ट टाइम जो है वो कर्नल चलते वक्त आपको टाइम लगता है। On the other side you will see कि हमारे पास ये चार लाइनों के अंदर अपना जो कोड है वो चल जाएगा। अगर आपने अपना डेटा सेट लोड करना है तो आप पांडास को इंपोर्ट करिए, यहाँ से pandas dot read C S V या read Excel whatever you want to load load वो आप कर सकते हैं। और ये आपके पास जी यहाँ से सब कुछ चल पड़ा है और ब्राउज़र आपके पास शो हो गया है। And here you can see कि जो आपका टाइटैनिक के डेटा सेट का ओवरव्यू है, दिस इज़ ऑन लोकल, जो हमारी एच टी एम एल फाइल है उसके ऊपर चल रहा है। और अगर आप चेक करें हमारे पास कोई भी चीज़ यहाँ पे सेव नहीं हुई है, ठीक है। So we can say number of variables कितने हैं, मिसिंग सेल्स कितने हैं, मिसिंग परसेंटेजेस कितनी हैं, डुप्लीकेट रोज एटसेट्रा एटसेट्रा। और यहाँ पे आपके पास डिफरेंट किस्म के और इनसाइट्स हैं। अगर आप पेज टू पे क्लिक करेंगे तो हर किसी का पेज वन भी है, टू भी है। यहाँ से आप चेक करें आपके पास डिफरेंट कॉलम्स के पेज वन और टू पे आ गए, ठीक है। अब आगे चलते हैं, वेरिएबल्स आ गया हमारे पास, जैसे वाई डेटा प्रोफाइलिंग का था, यहाँ पे आप ऊपर से भी वेरिएबल सेलेक्ट कर सकते हैं और आप ओवरव्यू भी देख सकते हैं। यहाँ पे चेक करें आपके पास जनाबे वाला सॉर्ट बाय फीचर ऑर्डर है, रिवर्स ऑर्डर भी कर सकते हैं, बाकी भी कर सकते हैं। So these are few variables जो आपके पास इस तरीके से आ रहे हैं और उनकी समरी भी आ रही है। अगर आप यहाँ पे चेक करें तो यहाँ पे इस डेटा सेट में बेसिकली पैसेंजर आईडी भी है and some other data information भी है, जो हमारे वाला टाइटैनिक डेटा सेट था जो सी बॉन्ड से हमने किया था उसके अंदर ये चीज़ें मौजूद नहीं थी, ठीक है। So this is how you can see each and everything. लोगों के नाम भी हैं इस डेटा सेट में और ये डेटा सेट थोड़ा सा डिफरेंट है as compare to the data set जो हम पिछले लेक्चर्स के अंदर यूज़ करते हैं। मैं यहाँ पे मेल वर्सेस फीमेल वाले पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरे पास मेल वर्सेस फीमेल का आ गया और उनकी एज आ गई और उनके हिसाब से बाकी मेरे पास जितनी भी वैल्यूज़ हैं वो आती गई हैं। अगर मैं इंटरेक्शन चेक करूँ so here you can see आपका इंटरेक्शन क्या है, पैसेंजर आईडी का पैसेंजर आईडी से हर एक का दूसरे के साथ। इसको कोरिलेशन मैप कहते हैं और यहाँ से आप तीन किस्म के कोरिलेशन जो मैंने आपको बताए थे रिलेशनशिप की जब हमने बात की थी, Pearson, Spearman and Kendall Tau, ये तीनों आप यहाँ पे देख सकते हैं। अदर देन दैट आपके पास डिफरेंट किस्म के बार चार्ट के डिफरेंट प्लॉट्स बन रहे हैं एंड आपके पास यही नहीं, इंटरेक्शन के साथ कोरिलेशन के साथ मिसिंग वैल्यूज़ का एक मेन चार्ट जो है वो भी आ रहा है एंड ऑफ कोर्स यहाँ से ओवरव्यू आप देख सकते हैं। तो ये एक लाइब्रेरी बहुत कमाल की लाइब्रेरी है and I would highly recommend कि आप इसको ज़रूर यूटिलाइज़ करें to do the automatic exploratory data analysis. अब ये वाली लाइब्रेरी आप में से जो लोग यूज़ करते हैं please let me know in the comment section after using it कि इंस्टॉलेशन सही तरीके से हो गई है, सही तरीके से काम कर रही है। अगर आपको कोई इशू आया you can ask for that as well. और आने वाले लेक्चर्स के अंदर हम इनको और भी डिटेल में देखने वाले हैं कि अक्स-, असल में EDA से हम कौन-कौन सी इनपुट्स लेते हैं। चार डायमेंशन आपको याद होंगी, वो चार डायमेंशंस क्या हैं। आपने डेटा की कंपोजिशन देखनी है नंबर वन, डेटा की डिस्ट्रीब्यूशन देखनी होती है नंबर टू, डेटा का कंपैरिजन या इंटरेक्शन देखना होता है that is number three, and data का रिलेशनशिप देखना होता है दैट इज नंबर फोर। ये चार डायमेंशन है exploratory data analysis की and these four dimensions are very important. Data prep library आपको ऑटोमेटिकली ये सब कुछ करके देती है।
समझ आ गई है तो सब्सक्राइब करें इस चैनल को, लाइक करें and share with your friends. Code का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है गिटहब रेपोजिटरी के ऊपर, आप वहाँ जाके कोड को देख भी सकते हैं, लोड भी कर सकते हैं। See you in the next one, take care, अल्लाह हाफिज़।